हेलो मैं सत्या सर्मा आप सभी का रेषवेंट प्रोपोर्शन के इस सशन में स्वागत करता है तो इस सशन में देखे हैं आपको सिखाने दाघए बहुत ही इंप्योर्टंट ट्रीक्स इस कंसेट का एक अच्छी लेफल का जो sandbox होता है वो आपको इस सिखने को मिले है तो मिले उसे आखरी तक बिलकुल हमारे साथ इस वीडियो बने रहे हो जिससे हर तरीके का tricks मैं आपको सेखा पाहूं तो चली सुरू करते हैं तो ट्रिक्स में खास बात ध्या रखनी होगी कि जो यह ड्रिक्स में लगाने जा रहा हूँ, स्सेम स्टेंज के उपर होगा। स्कार मतलब यह लाएं किसी भी कौश्ष्टर्स में 2 number के ब宮श्यों though quantity के मैं और azन снवाट हो और दोनों quantity को सेम घ्रिदियर कर देजिया तुख एक नहा रुक्त भता यह इस टाइब के सारे कोश्चन के लिए मैं आपको ट्रिक्स देने जारा हूँ ठीक है इसको समझने के लिए बेस्ट होगा कि मैं आपके पास आपके सामने एक ऐसा कोश्चन ना हो जहां पी ये बात या बिल्कुल समझता हैं तो चलिए जान से आप देखें क्या कहा रहा है तो लोग है इनकी एज या उम्र में जो अनुपात है जो रेशियो है वह ट्विस्ट वण है कितना दिया वाई ट्विस्ट वण दिया है आपके फाइव या चाल बात कहने का मतलब है कि दोनों कि ये पांज साल के बात कहीं आ रही है तो अभी मैंने आपको बता है सेम चेंज बदब पार्थ की भी एज पांज साल बात और उन्स की भी एज 5 साल बात चेंज होके कि से रेइशियों में नजर आई आपने का 3 заб तो तो कहता है कि बताओ दोनों की PRESENT is क्या रही होगी राइट तो प्रिजन डेस का क्या है तो बताइए पहला पॉइंट की इसमें हम लगा पाएंगे जो मैं आपको सिखाने जा है तो जुसके पहले में आपको पहले बैसिक से समझाने जारा कि कि इस टाइप के कॉस्चिन में अगर कभी भी चेंज़ सेम नहीं हुए तो आप आप एक लिएक्ट लिए तो बैसे काम है तो चलिए पहला है कि present is पूछाता रहा है पार्ट रण्स की present is का ratio तू इस टू वन था ठीक है जो question में दिया हुआ है तो ऐसे बहुत सारे options से देख सकते हैं आप 2010 में 2 इस टू वन का ratio यह दोनों option में लड़ाई है ठीक है तो option method भी हम सीखते से रहेंगे क्योंकि बहुत ही यूसफुल फंडाय आप्शन में तर्ट प्रपोर्शन के इस ठीक है टॉपिक ट्वैंटी इस टू टैन्ट इस टू फाइब में कौन सा ही जवाब है चलिए देखते हैं तो बेस्कूल बेसिक से सुरू करते हैं मैंने क्या पढ़ा है था कि टू इस टू वन का ratio है तो बताए यह बैलू कैसे लिखेंगे बैलू लिखना आपको प्रिजेंटेज की बैलू टू एक्स एंड एक्स ठीक है आफ्टर के बाद की दोनों की यह है तो क्या मैं इसमें ratio लिख सकता हूं अरे बताओ ना भाई हाँ या ना बताओ बिल्कुल लिख सकता हूं और यही ratio क्या हमें question में दिया है अपने का बिल्कुल दिया है इसको देखके कुछ-कुछ हो गया होगा कि एक ratio दूसरे ratio के equal आ गया जिसक extremes तो क्या है भाई प्रोडेक्ट आप मेंस बता दीजिए फटाफट 3 into x 3x 3 into 5 50 equal to equal to 4x 4x plus 10 अच्छा बताओ यह क्या है का जब आप हमेशा आप कमजोर कोई लोग पर इसान करते तो 3x कमजोर है किस से 4x के 3x को इदर बुलाईए साइन चेंग तो साइड चेंग तो साइन चेंग तो बचेगा 3x में से 4x 3x में से 4x को अगर हम जल्दी से घटा लें तो बताओ क्या आएगा भाई 3x में से 4x को नहीं 4x में से 3x को गटाओ मिसा ज्यादा में से कम हो गटाओ जो उससी negative sign नाए तो कोई problem नहीं आएगी 15 में 10 में 15-10 में किसको छेड़ेंगे बड़े वाले को नहीं छेड़ेंगे बाई परिसानी में बढ़ जाएंगे तो 10 को अच्छेड दिए तो 15-10 क्या आएगा 5 जब प्रेजेंट इस क्या था यह था अंड़ा टू इंटू 5 10 और एक्स की बेलू 5 तो इस मेठड से अभा रहे हों तो बिल्कुल यह वाला में 3rd नहीं लगा ना हाब राइट तो इसके लिए मैं आपको ट्रिक वह था है त्यार हैं पंपका शुरू करें तो चलिग सुरू करते हैं इसके लिए ट्रेक्स क्या ट्रेक्स है यए बगल में देख लिए राइट अ रे यार अपन उनों रिशे लिए 3 ओर 2 अचा इसके बीद गैप चटकर ये कितना है इसके बीद गैप कितना है वाँ अगर ये गैप same हो गया तो यहीं पर question उड़ा दिए क्यों इक गैप ही same होता है तो इस गैप अगर इस गैप जो दिखाया मैंने इगर ये same है तो फिर इतना यहहां से यहां तक पहुचेगा बढ़कर यह वहां तक पहुचेगा, जब देखो यह 2 था, क्या था? 2 हो गया 3, एक के बाद ही दूँआ, और एक से क्या हो गया 2 थो हम यह कहें अगर यह बंदा 2 साल का है पार्थ भी 2 ही साल का है और अंसे एक साल का है तो मैं अगर पूछू की पार्थ दो साल का है, तीन साल का हो जाता है तो कोई भी बच्चा बुलेगा भाई एक साल के बाद ही ऐसा होगा अरे चमका की नहीं भाई चमका बिल्कु जईद और इधर से भी आपको होगे एक साल के बाद ही होता है लेकिन कोईश्चन की जो डिमांड होँ एक साल के बाद की तो है नहीं कितने साल के बाद की है पाच इसकिम तो यह है एक जो हम सोच रहे है वो एक नहीं है this is not one this is five it means one equal to five एक relation मिला हो one equal to five मेरी इस बात को दिहान करिए जब मैंने बोला था मेरा जो 1 होता है वही X होता है मेरा तो X तो कोस्चन में आ चुका था 5 आ चुका था लेकिन OX निकालने में अपने बिल्कुल टाइम बेस नहीं किया चुटकियों में बता दिया पलक जफकते यह बता दिया ठीक है तो एक की वैलू अगर 5 है तो हमने प् इंसर आया की नहीं है त्रीक्स most important है बहुत जबर्दस trick है बहुत सारे कोश्चन में आपको मैं यह सिखाऊंगा कम समझ माया अया कम समझ में रहे यार अगले कुश्चन में देखो भी नहीं समझ माया उचैक है ऐसा ही अगला कुश्चन आ रिया रहा है तो फटा-फट दे कितना ब्र ऐए और क्यों नहीं समस्तें बात को अ इंकंडिर हो और इसके इंक्सपेंडिचर सारा करती तो डें यब् hover क्षुच बचाया है तो व लाता है सेविंग सेवइंग है बात आप बताईए यहां पे हमको कि 4-3 का income का ratio है, 4-3 में किसका ratio भाई, income का ratio है, 4-3 में अच्छा और expenditure में क्या है भाई 3-2 question में आपने एक चीज़ देखा दोनों कि saving बराबर है, thousand each यही तुम्हें चाहिए क्योंकि मैंने का देखा, तिन में gap कितने का भाई, one का, इसमें भी gap कितने का है, one का, इसका मतलब यही तो पका gap सीम होगा, कितना है, one, अज़र भी कितना है, यह भी gap कितना हुआ, अच्छा एक बात बता, आपने पढ़ा होगा, income में से अगर expenditure को minus कर देए, तो क्या दूनों की saving सेम है, दूनों की saving कितनी है, thousand तो, one equal to कितना, one thousand, तो क्या आप four निकाले में तकलिप हो रही भाई, तो दे, कैसे हो सकती है, answer is, four thousand, अगर मैं, अच्छा किसकी income बुचा भाई, धोनी की, धोनी, मैं एंसिंग दोनी की income बुचा है, तो कितनी थी income दोनी की, ratio में four unit थी, इसका मदे four ही है, मैं बताना है four, कौन साप्सें साही बताओ, बता दो भाई, क्यों सर मारो, चाँ, ठीक है, clear work नहीं, shortcut समझ माया, और अगर कुछ रह गया, असर तो किस में पूरा करते हैं, चल यह क्या है, two numbers are in the ratio, three is to five, चल भाई, प्रक्रवाइब नमबर आ गए, कोई बात नहीं है, नमबर तो आएगा, या अगर आगे पीचर लाइन में लगो, तीन और पाच का ratio है, बिलकुल है, दोनों में क्या जूना रहे, same number add करना, if nine is added in each number, एक बात बताई, यह tricks लगे की नहीं, क्यों, nine is added in each number, the ratio becomes 20 minus to 32, चल यह आद आए, बहुत ही मद्यदार question आगया, उसी question की तदर काड़ थी, क्योंकि अभी तक तो आप हर question में, gap same आजाता था, हमेथा पहले आप same करने का try करो, अगर नहीं है तो, तो इस question में 11 का gap दिख रहा है, अगर 3 और 5 में 2 का gap, same तो है नहीं, अगर ऐसा नहीं हुआ, तो gap save करने की technique देख रहे, इन दोनों में कुछ common नहीं, अगर common है, तो common हटाने के बाद जो बच जाया है, उससे ही उपर नीचे मल्टिफ्राइड करें, इसमें आप 11 से मल्टिफ्राइड करिए, और इसमें आप किसे करिए, 2 से कर देख, एक चीज बताए, ये 11 इसमें होने का मतलब इन दोनों नंबर्स में हो रहाए, इसमें इसमें आप नीचे वाला नंबर्स में अगर आपने टूब किया तो 21 इसमें आप लेना देना खताब हो ये काम मैंने कर लिए अब सारा मतलब इसमें हो गया आपने का बिल्कुल 22 इसमें आप नंबर 33 था, बढ़कर 42 हो दाता है, तो बढ़कर होता है, तो क्या करोगे, अब कुछ ना कुछ जोड़ोगे, रहे चमका की नहीं यार, जोड़ोगे ना भाई, चलो तो क्या इधर भी होई जोड़ोगे, रहे देखो ना मुसकर आ रहे हैं, ये भी कह रहा है, हाँ बल्कुल हम जोड़ेंगे, 33 और 42 की बात करें, तो कितना जोड़ेंगे, बताओ, 9 जोड़ेंगे, कितना जोड़ेंगे, 9, अब कोश्चन में भी कितना जोड़ेंगे, उसमें भी कह रहा है, ना इन जोड़ेंगे, तो हमारे कोश्चन की डिमांड पूरी हो गए, कि हम 9 जोड़ रहें, और कोश्चन भ पार्ट बिल्कुल सही जबाद तो हमें लगता है आपको समझ में आ गया मजा रहा है कि नहीं बताइए कमेंट करके बताइएगा बहुत ही अच्छे-च्छे ट्रेक्स हम सिखेंगे चले अगले कोश्चन की तरफ चलते हैं एक नया कोश्चन एक नए अंदाज में राइट र आसकल लॉकडाउन है ना भाई तुम मिल नहीं रही है कुछ लोग तो इसकी से ज़्यादा दुखी है और यह वाटर कम है इसमें उसी के सारे जिंदगी चल रही है त्री और वन वाइन वाटर का है अगर ट्वंटी लीटर का सुलूशन है ठीक है चलिए कोई दिंग क्या ह आऊ माँच वाइन मस्ट बी एंड ακ कितना ओंड करेंगे रेश्यों क्या बन जाएं को अगरं आपको वाइन से प्यार है अ कि मि क्चेर है उसमें । nad मिला हरे है बाना देश्र किसण पा रहे हो तो वाइन मिल रहे हो तो वाइन तो बढ़ेगा या वाटर नहीं कुलिए बढ़ना भी नहीं की ऊंद तो घुर के देख़रों माद कि इससे उतलें सफाह के ृट्ट्र कितना अने अर्थ दुट्यन हमारा कह रहा है कि हमारा कोश्चिंद के रहा हैं तो कि मुझे दिकाई दे रहा है मैं इसको फील कर पा रहा हूं कि यह वन वाटर पहले भी अब भी इसका मतलब मुझे वाटर को कुछ रिड़ने की दरूबत पड़ी नहीं यहां पे जो मैं चाहता हूं वो मुझे दिख रहा है ठीक है तो एक बात बताईए अगर आपको वाटर दिख गया सेम सेम की क्वेश्चन में भोल भी रहा है कि रेश्यों के टम्स में 3-1 एंड 4-1 में वाटर से मुझे पता भी है मेरा कमंसें से कहता है मैं फील करता हूं अगर पानी मने नहीं डाला तो पानी क्यों बढ़ेगा पानी अ सर्वम्हाइन पका चमका कि नहीं बाई अरे बताना यार कि शमका चलिए तो बाट यारत तीन यूय नेट वाइन और एक यूय वाटर को मिला कर चार लीटर का सुलूशन चार यूयूट का सुलूशन तयार होगा जबकि को स्बाशन चार का दे नहीं रखाए उसदर लो जमका की नहीं भाई बताना यार चली तो बात यार एक तीन यूनेट वाइन और एक यूनेट वाटर को मिला कर चार लीटर का सुलूशन तयार होगा जब कि वोश्चन में सुलूशन चार का दे नहीं रखा उतने तो भी इसका दे रखा फोर को 20 आप बना सकते हैं गब बना सकते हैं जब फोर को 5 से मल्टीफाइड कर सकते हैं तो मेरा कोशन क्या कहता है कहता है कितना वाइन मिलाया । वाइन पeti टीछा है गात हैं लूधा बल इपर तो कौन सा पाट सही जवाब भाई पाच चवाँ सी पाट किलकु सही तरफ ड़न मज़ा आ रहा है बाई चमक रहा है चमकाग रखी एदम तभी मज़ा आएगा एदम चलिए नेक्स कोश्चन की तरफ वह सही विल्कुल सिम्लर ट्राइप का कुश्चन आधमका आपके सामगे तो क्या प्रब्लम है करा मेक्चर कंटेंस फिल्क एंड वाटर एक मेक्चर में दूद और पानी है और ये किस अनुपात किस रेश्यो में है इस रेश्यो यह फाइव स्टो टू अच्छा इसमें करा 11 लीटर पानी दाल दो वाटर एड़एड आप 11 लीटर और रश्यो तरय आक्ट Aurat रहा हें डॉष वाला ट्रीक्स मत लगा देना गैप वाला गैपका फंडप लगेगा जब दोनों चेंज होंगे यहां पे तो के रहते हैं पग पाणी नहीं का फील आया कुछ अरे आया तो बोल दो ना भाई अच्छा दूद का फील आया बहुत अच्छे गूड गूड तो दूद इसमें जो है उससे होना अच्छी है पांच और साथ को सेम करने का ट्रेक्स कुछ कॉमन है का भाई फाइब सेवन में नहीं है बलकुल अच्छी बात चलिए तो अगर कुछ कॉमन नहीं हो तो इसका उसमें मल्टिप्लिकेशन उसका इसमें कर दीजिए तो चलिए करते हैं सेवन पाइब सा थर्टी फाइब सेवन टूजा ओटी उस पाइब का इन दोनों में करिए 5,7,3,5,5 जा 25 क्या दिखा अरे दिखा बिलकुल चमक तरा है चमक गया बहुत अच्छे 35,35 मिलकिल सेम होना भी चाहिए तो क्या पानी बढ़ा पानी तो अपने डाला पानी तो एड किया वाटर एड कितने लिटर वाटर करेंगे कि 14 से 25 होदा एगा तो अपने का बिलकुल सेंपल है 11 लिटर एड करेंगे अच्छा अच्छा इदेक इसमें क्या था भाई मिलक 30 लिटर और बाद में भी क्या होगा तो चाहिए पहले आप पूछो चाहिए आप बाद में पूछो मिलक तो वही रहे एंसर आया कौन सा पार्ट बी पार्ट बिलकुल सभी गोड वेल डैन समझ महीं बात तो अगर किसी एक को छेड़ेंगे तो दूसरा भी चेंज होता है ठीक है रेष्ट की में बिलकल ऐसी बात होती है क्योंकि रिलेशन्स ही होता है कि पहले किस में थे और छड़ने के बाद में क्या रिलेशन बना ठीक है तो सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाने चाहिए कि को फिल करना है आपको राइट को पूरी करनी है पहला इंपोर्टेंट फंडाय की कॉश्चन समय मैं आपको वाज़ा तो किसमें पहली वाले ट्रिक्स में लगाना है दूसरा ट्रिक्स है तो फाइनल कंकुलूजन यह निकल ला है कि गर मैं पानी मिला हो तो पानी तो एड होगा इसमींज पानी कॉइंटिटी कॉश्चन और ऐसे आपके सामें लाता है फटापट देखें नेक्स्ट कॉश्चन चले सुरू होता यह कि सेलरी आफ ए एंड बी आर इंदा रेश्यो ट्विस्ट दो लोगों की सेलरी है दो और तीन की रेश्यों लेकिंस देलरी से गुनों की बड़ा है अच्छा फिर से लाइन देखें इच इंक्रीजड बाई पॉर हंडड़ इसमें कॉन सा ट्रिक्स लगेगा अरे चमका तो बोलना भाई पहला ट्रिक्स बिलकुल सब्साइब चले सुरू हो जाए तो जो कर समझ माहत लगा ना सुरू कर जीए तो कितना है 40 और 57 क्या पता है था पहला इस्ट तो है नहीं जे मोदा तो है कानी फिनिस कर देते हैं जास नहीं है तो फिर करने का तरीका 17 से उपर करिए 17 टूजा 34 17 जा प्यप्टी फान नीचे बन से करेंगे तो यह तो चेंज होने वाले नहीं कोई नहीं चलेगा अच्छा यहां पे दगो कितनी से लगा रही बढ़ रही वाई बार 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 बोला कि पहले की चीजिए उस्टेमारा कोई लेना ना अब मेरा मतलब इससे आया तो यह सिक्स की जो सेलरी बढ़ा रही यह वो कोश्चन में तो 4000 की दे रहे हैं एक की बैलो निकालेंगे तो 4000 को आप 6 से डिवाइट करेंगे तो यह 2000 दो से आप सिंप्लिफाइब करो इससे ज्यादा चोटा मत करने लगना नहीं तो परिसान हो जाओ कि यह पूरा कटने वाला है तो कोई नहीं जिस सरीके से वान आजा जैसे ही अच्छा लगे इसको लाई क्यों कि यह मेरा एक्स होता है वान जैसे मुझे मिल गया वैसे आप सो पूछा क्या वाई कोई ECНमी नियु यार रखना आगर कोशन में नियु वाड़ है तु नया के बार है कुछ नहीं लिए तो पुराने के वारे nagवर निद्यस ली अभी अच्छा वी तो क्या बदाना वैई नहीं की बैलू तैन युशू की यह श्यावाव यार ऊंको सब्सक्रा रहा है बताइए कौन सा मुस्कुरा रहा है बिल्कुल सही कौन सा इस वेल डेंड नाइस जो आप चलिए जल्दी से करिए अगला कोश्चन इसमें तो स्पीट बढ़ा दो भाई अरे अब तक सब कुछ हम का तो फिर कोश्चन का जबा बता कमेंड करके प्लीज जर सब्सक्राइए कुछ दुखी लोग हैं के लिए में सुरू करते हैं बागी लोग ट्राइए करते रही है चलिए अर बी की प्रेजेंटेज का रेशियो तीन और दो ठीक कोई बात नहीं फाइब यर्स अगो मतलब पांक साल पहले पीछे यार लेकिन दोनों जा रहे हैं दोनों पांक साल पीछे जार चेंज इस दोनों में सेम हैं इस में भी मारी यू ट्रिक्स का मादा घएगी दिखेव ट्रिक्स पढ़ने का कितना फाइदा और नायग्स के चक्र में तो हम ऐसी फ्रेशार रहते हैं और भी प्रेसान होँदाएंगे तो क्या गैप सेम है पत्राप स्ञ, पाद फञ ध्रक्स ट्राइफ करें पहला स्टैब काप सेम है की नहीं, तो गैप सेम नहीं, कोई नहीं करना आता है तू से करियो पर नीचे वन से करिए तो तू थी जा नीचे बताइए क्या बनेगा नीचे तो कोई चेंड होना नहीं तो बात करेंगे इसकी बताइए इसमें दोनों की एज पांच साल पहले मतलब मेरे इस कोश्चन के हिसाब से जो यह वन है वन की बेलू की तो पांच है अरे यह बात समझ माइग नहीं अरे हां या ना बोल भाई यह वन इक्वल टू फाइव यह वन मेरा एक्स होता है तो वन अगर फाइव है तो क्या पुछ लिया भाई आपसे प्रिजेंट इस प्रिजेंट इस अरे इसमें मत घुजा ना तीन दो में कुछ तो यह इसे टपक पड़ते हैं यह जब बलकु दरने जरूत नहीं है क्या है छे और चार तो चलिए पड़ा पड़ बताएं एक अगर पाइव तो फॉर पाइब जा इसमें तो तकलीफ नहीं हो गई अरे वन इक्वल टू फाइव तो जार च्छ गुना च्छ होगा तो पांच कर से गुना तीस और उसका ठीक है तो छे इंटू पाच है ना इसी तर चार गुना पीस कौन सा पार्ट दिख रहा है थार्टी टॉंटी का जल्दी से उड़ा दो कोस्टेन में ऑप्सन नमबर पी समझ पाए मज़ा आया क्लियर हो रहा है पक्का चीक है तुदन चमका दीदे चलिए आकरी कोस्टेन आपके लिए जल्दी से बताएं फटा-फट पता ये बहुत ही मज़दार कोस्टेन है बट इनक्लीद होने की दरूफ नहीं है रेश्यो आफ लाइंड टु वाटर आनर्थ इस अर्थ पर इस प्रिथिवी पर जरातल पर कह रहा है कि लैंड टु वाटर ठीक है तो लैंड और वाटर जरातल पानी का जो रेश्यो है वो आइस तो पुल कितनी उनिट बनी भाई इसकी अर एक यूनिट है दो दो एकितनी है तो नार्थन का वही होगा क्वांटिटी नार्थन की जितनी होगी इतना तो नौलेज अप्ट होना चाहिए क्योंकि दोनों बराबर बराबर पार्ट में बटे हैं तो इनकी क्वांटिटी सेम करनी पड़े चले कोई नहीं अभी तो टोटल त्री यूनिट की पूरे अर्थ किया है तो नार्थन हेमिस्पेर में ये रेश जो टू इस टू तू त्री है यहां सी यूनिट क्या बन रही जोड़ो भाई दो और तीन मिला के टोटल पांच और यह पूछा दा रहा है कोई बात नहीं पहले तो आप इनको सेम करो इनको सेम करने का मतलब है इसमें आप फाइब से मल्टिफ्लाइट कर दो इसमें आप सम्दा रहें बाई क्यों सेम कर करना पड़ेगा इधर भी यह बात इधर भी तो क्या कहानी आगे प्रोसीड हो रही वाई फाइब और टेन टोटल बन गया तो इधर क्या वह रहा भाई शेक्स और नाइन इधर बन गया लेकिन एक की बताईए जो क्वांटिटी टोटल होगी हेमिस्पियर की नार्थन और खावतरों मिलाके तो इक्वल होगी अगर यह 15 यूनिट नार्थन है तो अगला 15 यूनिट क्या होना चाहिए साथन भी होना चाहिए तो यह पक्का 15-30 होना जे तीस होने के लिए इसको आप कनेट करो इंटू तू करने से फरक इसले नहीं पड़ेगा क्योंकि काम ए एक तरफ नहीं मैं दोनों ही तरफ करना हो कि यह पूरे आर्थ का सीन आ गया है कि किसका सीन है पूरा अर्थ तो आर्थ की बात होगी कि के पूरा अर्थ अब है नार्थ का और क्या है साथ का अच्छा नार्थ में तो कोई छड़ खानी नहीं करनी है क्योंकि 6-9-15 तो अगर टोटल 6 है जिसमें ते टोटल 10 है उसमें ते 6 गटा दो तो यह कितना बचेगा वाई वाई तो टोटल 20 उसमें जार कोश्चन लास्ट कोश्चन तो क्वाफी अच्छा मिला इस वीडियो को एक बार और रिपीट करके आप देख लेना अगर इस समझ में नहीं आई क्योंकि मैं इतनी बात आपको इससे समझाना चाहता हूं कि अगर एक अर्थ की मैं बात करूं तो आधा एमी आधा एमी पंद्र होगी उसका डबल थर्टी होगी तो थर्टी बनाने के लिए मैंने इसको क्या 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 डबल कि इसमें रेश्यों नहीं आएगा तो उनों की कुछी तो नहीं चाहिए अगर एक तरफ करूं तो मैं दूसरी तरफ भी करूं तरिक रेश्यों का कंडीशन यह है तो म पंटिपल में लिख सकते हो कोई प्रोब्लम है नहीं बट हाँ एक्चुल में जो रेश्यों होई रेश्यों तो उमीद करता हूँ कि आपको यह ट्रिक्स समझना है ठीक है कमेंट में जरूर बताएगा आगे और नहीं नहीं ट्रिक्स में आपको लेकर आउंगा आउंगा तो इसी कोशन के साथ हम आपसे बिदा लेते हैं ठीक है मिलते हैं ब्रेक के बाद ओके टाटा बाई बाई सी तब तक आप अपना खाल लगए बाई